तो guys acid base and salt का एक नेक्स्ट लेक्चर आपने पिछला वाला लेक्चर देख लिया होगा और काफ़ी कुछ उसके अंदर आपको सीखने योग्य था, इसमें भी तो कुछ नया सीखोगे। तो चलो देखते हैं कि इसके अंदर जो कलेक्शन किया गया है दस क्वेश्चनों का वो किस तरह के हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहले क्वेश्चन में कह रहा है भस्मों का स्वाद क्या होता? तो स्वाद के आधार पर भी acid और base को डिवाइड किया गया है। अगर acid की बात करें तो acid जो होते हैं स्वाद में, टेस्ट में थोड़ा खट्टे होते हैं। क्या होते हैं? खट्टे। जैसे कि नींबू, नींबू हो गया, मौसमी हो गई, इमली हो गई, मतलब जो भी खट्टी चीज है वो क्या है? Acid है। लेकिन अगर वही बात करोगे भस्मों को, किसको? भस्मों को। भस्म वो होते हैं जो स्वाद में कड़वे होते हैं, कड़वे, खारे। यहां पर लिखा हुआ ना खारा, तो ये खारा जो होगा ये एक्चुअल में भस्म होगा। भस्म, आपने भस्म सुना ना, स्वर्ण भस्म, सोने की राख, जो राख होती है ना राख, तो जो भस्म वो भी भस्म कहलाती है। तो एक्चुअल में कोई जली हुई चीज, अगर आप जली हुई रोटी खाओगे, जला हुआ पार्ट खा के देखो तो आपको कड़वा कड़वा लगेगा। तो वो अब बेसिक नेचर का बहुत ही ज्यादा वो भस्म बन चुका है, ये वाली बात ध्यान रखिएगा। तो जो भस्म होते हैं, तो भस्मों का जो स्वाद होता है वो कैसा होता है? खारा होता है, या फिर आप यूं कहें खारे के साथ साथ कुछ तीखा खारा भी होता है, ठीक है। तो यहाँ खट्टा तो होगा नहीं, खारा होगा, ठीक है, या फिर कड़वा, दो चीज ध्यान रखनी है। तो कड़वा होगा या फिर खारा होगा तो वो भस्म होके लाएगा। लेकिन जो खट्टा होता है वो होता है acid. फिलहाल यहाँ भस्मों का स्वाद पूछा है तो ये हो जाएगा खारा, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन सिंपल है, भस्मों के जलीय घोल में कौन सा आयन होता है? आयन की बात चल रही है, बताया था आयन के बारे में। Acid जो होते हैं वो H plus देते हैं। अगर H plus देख रहा तो ये भाई पहचान है acid की, और OH माइनस ये base की पहचान है, base या फिर एल्कलाइन। तो हमसे कह रहा है कि भस्म क्या देते हैं, तो भस्म देते हैं OH माइनस, तो यहां पर आ जाएगा OH माइनस। इस हिसाब से अगला क्वेश्चन, सभी लवण होते हैं, जितने भी आपके पास सॉल्ट होंगे, ठीक है, सॉल्ट लिख देते हैं, जैसे कि NaCl, ये एक सॉल्ट है। अगर इस सॉल्ट को लिक्विड के अंदर डाल दोगे तो ये Na प्लस अलग, Cl माइनस अलग, Na प्लस अलग, Cl माइनस अलग, Na प्लस अलग, Cl माइनस, तो ये आयंस में टूट जाएगा। और जब आयन में टूट जाएगा तो गाइज इसके अंदर अगर आप रोड डाल दोगे, दो रोड डाल दी जिसको आप इलेक्ट्रोड कहते हो, इलेक्ट्रोड डालने पर होगा क्या, इसके अंदर से फिर करंट फ्लो हो जाएगा बहुत अच्छे से।
अगर आपके पास नमक का पानी है, उसके अंदर करंट पास कराओगे तो बहुत अच्छे से करंट पास हो जाएगा। रीजन रीजन ये है कि करंट को कैरी करने के लिए, ले जाने के लिए आयन मौजूद है पानी के अंदर। अगर ये आयन नहीं होते तो कंडक्टिविटी नहीं आती। उदासीन वाटर का नाम आपने सुना होगा, जैसे कि बिसलेरी वगैरह का, तो उनके अंदर से करंट फ्लो नहीं होती है। रीजन क्योंकि उसके अंदर किसी भी तरह का कोई आयन नहीं होता। आयन ही होते हैं जो करंट को कैरी कराते हैं। इस तरह का सॉल्यूशन कहलाता है वैद्युत अपघट्य। यहाँ पर हमसे पूछ रहा है सभी लवण होते हैं वैद्युत अपघट्य। वैद्युत अपघट्य उसको कहा जाता है जिसके अंदर से करंट आसानी से पास हो जाए। ठीक है, सॉल्यूशन की बात चल रही थी, सॉल्यूशन में मैंने आपको बता दिया। अगला क्वेश्चन जिसमें हमसे कह रहा है पीएच मान का निर्धारण किसने किया था, तो इसको सोरेनसन ने निकाला था। सोरेनसन ने इसकी रिसर्च की थी, लेकिन इसमें खास बात क्या, खास बात यह है, पहले पीएच का फॉर्मूला लिखो। पीएच जो होती है पोटेंज ऑफ हाइड्रोजन, जिसका फॉर्मूला होता है माइनस के लॉग H प्लस। ये मैंने स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा क्योंकि ये सांद्रता है। क्या है ये? सांद्रता। और ये किसकी सांद्रता है? हाइड्रोजन आयन की सांद्रता है। जब भी आपको पीएच वैल्यू निकालनी है तो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अगर आपको पता है कितनी है सॉल्यूशन के अंदर, तो इस फॉर्मूले में रखो, आपको पीएच की वैल्यू पता लग जाएगी कि इसका पीएच मान कितना है। ये वाली बात आपने पता लगा ली। लेकिन कुछ रिजल्ट निकाले गए। रिजल्ट क्या निकाले गए? जैसे कि आपके पास वाटर होता, नॉर्मल वाटर जिसके अंदर आप ये कहें जिसकी पीएच वैल्यू सात है, तो सात पीएच वैल्यू का मतलब ये है कि उसके अंदर जो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता है और हाइड्रोक्साइन, इसको बोलते हैं हाइड्रोक्साइड आयन, इनकी सांद्रता का जो गुणनफल होता है वो होता है दस की घात माइनस के चौदह, जिसका मतलब ये होता है कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता शुद्ध जल के अंदर होती है दस की घात माइनस सात। ऐसे ही O H O H minus ion की सांद्रता भी दस की घात माइनस के सात होती है। दोनों ही दस की घात माइनस सात, दस की घात माइनस सात होते हैं। H प्लस और ओ एच माइनस का मल्टीप्लीकेशन करोगे तो वैल्यू निकल कर आएगी टेन की पावर माइनस के फोर्टीन। तो यहाँ पर पीएच की अगर वैल्यू निकालोगे तो ये होता है माइनस के लॉग और H प्लस। H प्लस क्या है? ये है इसकी सांद्रता। आई होप आपने ये वाली बात समझ ली होगी। इस हिसाब से चेक किया गया कि जो acid होते हैं उनकी सांद्रता किस तरह से बदलती है, उनकी पीएच वैल्यू पर क्या फर्क पड़ता है। तो जो बिल्कुल न्यूट्रल मटेरियल होते हैं, जैसे कि आपका न्यूट्रल वाटर, तो उनका पीएच जो होता है वो सेवन होता, जिसको आप बोलते हैं उदासीन। तो उदासीन लिक्विड जो भी होगा उसमें पीएच वैल्यू कितनी होगी? सेवन। इससे ये पता लगता है कि जितने उसके अंदर H प्लस आयन है उतने उसके अंदर OH माइनस आयन भी प्रेजेंट है। न्यूट्रल का हो गया सात, अगर सात से कम रहती है पीएच वैल्यू, मतलब इस तरफ को सात से पीएच वैल्यू कम रहती है तो ये बन जाते हैं एसिडिक, और सात से पीएच वैल्यू ज्यादा रहती है तो इनको बोलते हैं एल्कलाइन, जिसको कहते हैं बेसिक।
तो आपने बेसिक लिक्विड के बारे में जान लिया, न्यूट्रल के बारे में जान लिया और एसिडिक के बारे में जान लिया। अगर न्यूट्रल वाटर के अंदर करंट फ्लो करवाओगे तो करंट फ्लो नहीं होगी, लेकिन अगर एसिडिक और एल्कलाइन के अंदर करंट फ्लो करवाओगे तो करंट फ्लो हो जाएगी, क्योंकि इनके अंदर ज़ाहिर सी बात है एसिडिक है तो कोई एक तरह के आयंस ज्यादा प्रेजेंट होंगे, जैसे कि H प्लस आयन ज्यादा होंगे इसके अंदर। अगर बेसिक की बात कर रहा हूं, एल्कलाइन की बात कर रहा हूं, तो इसके अंदर OH माइनस आयन ज्यादा प्रेजेंट होंगे। ठीक है, तो एसिडिक मीडियम के लिए फिर एसिडिक मटेरियल के लिए या फिर लिक्विड के लिए जो पीएच की वैल्यू होती है वो सात से कम होती है। अगर एक या दो पीएच वैल्यू है तो इसका मतलब ये कहा जाता है कि ये बहुत ही ज्यादा एसिडिक है। जैसे कि नींबू जो होता है वो उनकी पीएच दो से तीन के बीच में लाई करती है, तो इसका मतलब नींबू बहुत ज्यादा खट्टे होते हैं। लेकिन अगर बेसिक की बात करोगे तो उनकी पीएच सात से ज्यादा होगी। पीएच कितनी होगी? सात से ज्यादा। तो सात से ज्यादा पीएच बेसिक, सात से कम पीएच एसिडिक और सात ये अपने आप में न्यूट्रल है। ठीक है भाई, तो हमसे कह रहा है शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयन सांद्रण का मान कितना होता है? बता रखा था हाइड्रोजन आयन सांद्रण का मान और OH आयन सांद्रण का मान बताया था ना। यहाँ पर हाइड्रोजन आयन सांद्रण जो होता है वो दस की घात माइनस के सात होता है, तो जहां पे दस की घात माइनस सात है आप लगा दो। ऐसे पूछेगा आपसे है कि अम्लीय घोल का पीएच मान, अम्लीय घोल पीएच मान और साथ में किसका, अम्लीय घोल का सात से कम होगा, सात से कम होगा। इसी तरीके से सत्रहवां क्षारीय घोल का, अब आपको बताना क्षार किसको बोलते हैं, क्षार बोलते हैं base को, एल्कलाइन, उनका जो पीएच वैल्यू होता है वो सात से अधिक होता है, सात से अधिक होता है। अगला उदासीन घोल का पीएच मान, उदासीन किसको बोलते हैं, न्यूट्रल को बोलते हैं, तो न्यूट्रल घोल का जो पीएच मान होता है वो कितना होता है, वो सात होता है। अगला, अब तो सब सिंपल है यार, सब बता दिया। सभी अम्ल जितने भी acid है धातुओं से प्रतिक्रिया कर कौन सी गैस निकालते हैं। ये एक्चुअल में क्वेश्चन यहाँ डिजाइन कर दिया, यहाँ भी डिजाइन करने लायक था, लेकिन इस क्वेश्चन को अगर आप इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के हिसाब से करोगे तो और भी ज्यादा आसानी से कर लोगे, लेकिन यहाँ के हिसाब से समझा देता हूँ। मैं कोई एग्जाम्पल ले लेता हूँ। सभी अम्ल, अम्ल में ले लो, जैसे कि आपके पास HCl है, जैसे कि आपके पास HNO3 है, जैसे कि आपके पास H2SO4 है, ये अम्ल हो गए, ये acid हो गए। इन acid में अगर आप धातु डाल दोगे तो सपोज that आपने डाल दिया धातु, धातु में आपने डाल दिया सोडियम, सोडियम आपने डाल दिया, आयरन भी डाल सकते थे, गोल्ड भी डाल सकते थे, कुछ और भी डाल सकते थे, लेकिन मैंने सोडियम डाल दिया। होगा क्या, जैसे ही सोडियम डाला तो देखो सोडियम जैसे ही मैंने डाला तो सोडियम जो है वो हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है, और हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव हाईली विद्युत धनात्मक तत्व जो है वो ऋणात्मक तत्व को ढूंढता है। तो सोडियम इसमें किसको ढूंढेगा, Cl को, तो सोडियम Cl के साथ मिल जाएगा, बना लेगा NaCl, बचेगी हाइड्रोजन, तो ये H2 की फॉर्म में निकल जाएगी। तो ऊपर वाले के साथ ये रिएक्शन, नीचे वाले के साथ देख लेते हैं HNO3, तो सोडियम जो है NO3 को देखेगा क्योंकि ये निगेटिव पार्ट है, तो ये हो जाएगा Na NO3 और साथ में हाइड्रोजन गैस फिर से निकल जाएगी। अगर तीसरे की बात करोगे H2SO4 में सोडियम डाल दिया तो ये बना देगा Na2SO4, Na2SO4 और फिर से हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी। तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन गैस निकल रही है ये कब निकल रही है? जब आपने acid के अंदर base, acid के अंदर मेटल को डाला है। तो जब acid के अंदर मेटल को डाला जाता है तब हमेशा हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है। तो यही पूछा था कि सभी अम्ल धातुओं से प्रतिक्रिया कर कौन सी गैस निकालते हैं, तो ये है हाइड्रोजन। ये जल जाती है, आप चाहे तो इसको जला सकते हैं। अब ये लास्ट क्वेश्चन है, हमसे कह रहा है कि रक्त का पीएच मान, मैंने जैसे कि आपको बता रखा है, जो हमारे पास ब्लड होता है, हमारा ब्लड अपना खुद का ब्लड ले लो, तो हमारे ब्लड के अंदर क्या होता है, सॉल्ट आयनिक फॉर्म में घूमता रहता, सॉल्ट जो है वो आयनिक फॉर्म में घूमता रहता। अब जाहिर सी बात है यार, हमारे ब्लड के अंदर एल्कली नेचर है, तो एल्कली नेचर होने की वजह से जो पीएच है वो सेवन से थोड़ी ज़्यादा हो जाती है, सेवन से क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है। अब सेवन से ज़्यादा थोड़ी सी वो ये है 7.4, तो 7.4 हो जाती है उसकी पीएच वैल्यू। ये वाली बात आप अच्छे से समझ के चलें, ठीक है। अगर मैं बात करूं थोड़ा सा, जैसे कि मिल्क की बात कर लेते हैं, तो मिल्क की जो पीएच वैल्यू होती है वो सात से थोड़ी सी कम होती है। तो मिल्क ये कह सकते हैं कि सात से थोड़ी सी कम होने का रीज़न ये है कि हल्का सा एसिडिक होता। आपको पता ना, जैसे जैसे मिल्क, मिल्क आप रख दो रख देते हैं फ्रिज वगैरह के अंदर, तो वो उसके अंदर खट्टापन आना शुरू हो जाता। अगर आप उसको ऐसे ही गर्म कर देते हैं तो वो फट जाता। तो फटने से बचाने के लिए आपको क्या करना होगा, उसका उस खट्टेपन को दूर करना होगा। तो खट्टेपन को दूर करने के लिए आप थोड़ा सा base डाल दो, acid base मिलकर एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाएगी, उदासीनीकरण, जिसकी वजह से आपका अब दूध गर्म करोगे तो फटेगा नहीं, जो खट्टापन था वो base खत्म कर चुका होगा। ये वाली बात आप थोड़ी सी नोट करके चल रहे हैं। तो जो base होते हैं उनकी पीएच सेवन से कम होती है, जो हमारा दूध है उसकी पीएच वैल्यू सात से थोड़ी सी कम होगी क्योंकि वो बेसिक नेचर का होता। चलिए बात करते हैं अब लास्ट लेक्चर के अंदर, सॉरी लास्ट तो नहीं है, इसके बाद बहुत सारे हैं यार।